Pornography content की अगर बात करें, इंटरनेट पर सर्च करना, पोर्नोग्राफिक वेबसाइट्स को विजिट करना, पॉर्न वीडियोस देखना या इस तरीके के कंटेंट के बारे में सर्च करना इंटरनेट पे, इसमें इंडिया वर्ल्ड के टॉप टेन कंट्रीज़ में है पिछले कुछ सालों से, और कभी-कभी तो टॉप फाइव में भी होता है, कभी-कभी टॉप थ्री में भी आ जाता है। बट क्या ये आपके करियर और लाइफ के लिए बहुत रिस्की भी हो सकता है, तो इसको जानेंगे हम इस वीडियो में। होता यह है कि पोर्नोग्राफी के तीन सेक्शन है Indian IT act में, section 67 of IT act, section 67A, section 67B। 67A और बी जो है ये मेजर सेक्शंस हैं जो नॉन बेलेबल हैं। अगर अडल्ट pornographic content है तो 67A में कवर होगा, जिसमें पाँच साल तक की सजा है। 67B में यह बताया गया है कि अगर चाइल्ड पोर्नोग्राफी है तो 67B में कवर होगा। अब इंपॉर्टेंटली अगर किसी व्यक्ति ने, अगर मान लीजिए कि आपके किसी फ्रेंड ने आपको एक child pornographic content या कोई अडल्ट pornographic content फॉरवर्ड कर दिया, अब वो pornographic content है, वो इमेज हो सकती है, वो कोई ग्राफिक हो सकता है, वो हो सकता है कि कोई कार्टून हो, या वो हो सकता है कि कोई वीडियो हो। अब किसी भी कंडीशन के अंदर इन सारे सिचुएशंस में अगर आपको कंटेंट फॉरवर्ड हुआ है और आपने आगे फॉरवर्ड कर दिया, तो एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस पे ट्रांसमिट करते ही क्राइम हो गया, चाहे आपने अपने फ्रेंड को ही फॉरवर्ड किया हो। जैसे ही आपने एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस पे फॉरवर्ड कर दिया, आपने अपने व्हाट्सएप से दूसरे व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड किया, या आपने अपने फेसबुक से दूसरे फेसबुक अकाउंट पे फॉरवर्ड किया, ये करते ही पाँच साल तक की सज़ा का प्रावधान हो गया। अब आपके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है और एक्शन हो सकता है। क्वेश्चन यहाँ पे यह है कि कंप्लेंट कॉल करेगा, आपने तो अपने फ्रेंड को किया है, वो तो कंप्लेंट करेंगे नहीं, तो कंप्लेनेंट कौन होगा? अडल्ट पोर्नोग्राफी केसेस के अंदर कंप्लेनेंट आज हो सकता है कि आपके फ्रेंड से आपकी अच्छी जान पहचान है, नियर फ्यूचर हो सकता है कि उनसे आपकी जान पहचान अच्छी नहीं है या अब आपकी फ्रेंडशिप नहीं रही, वो आपके खिलाफ एफआईआर कर सकते हैं और आपको पाँच साल तक की सज़ा हो सकती है। एक पार्ट ये। सेकंड पार्ट ये हो सकता है आपने किसी ऐसे फ्रेंड को या फैमिली मेम्बर को शेयर किया है कि जो आपके खिलाफ कंप्लेंट कभी नहीं करेंगे, बट जाने अनजाने में आपसे child pornographic content फॉरवर्ड हो गया। उस केस में डिटेल्स व्हाट्सएप से अगर आपने फॉरवर्ड किया है तो व्हाट्सएप टीम जो है, मेटा कंपनी जो है जिनका व्हाट्सएप है, वहाँ से डिटेल्स आपकी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को, एमएचए को फॉरवर्ड हो जाता है, और एमएचए को फॉरवर्ड होने के बाद में वो डिटेल्स आपके एक स्टेट में फॉरवर्ड हो जाएगा। आपके स्टेट की जो एक नोडल एजेंसी होगी उस एजेंसी से आपके ज़िले में आ जाएगा और जिला एसपी से वो केस आपके लोकल पुलिस स्टेशन में आ जाएगा। लोकल पुलिस स्टेशन कैसे आइडेंटिफाई होता है? जहाँ से आपका मोबाइल नंबर की डिटेल जाएगी, मोबाइल नंबर जो आपने जिस एड्रेस पर रजिस्टर किया है उसके हिसाब से आपका जो भी लोकल थाना लगता है वहाँ केस फॉरवर्ड हो जाता है। और उनको इंस्ट्रक्शन ये होते हैं कि पॉक्सो एक्ट के अंदर और चाइल्ड पोर्नोग्राफी में और रिलेवेंट अदर्स रिलेवेंट सेक्शंस में एफआईआर दर्ज करके आपके खिलाफ कार्रवाई की जाए। अब मोबाइल नंबर ऑलरेडी उनके पास आ गया, आपका आईपी एड्रेस भी आ गया, सारी डिटेल्स उनके पास में है, किस कौन सा वीडियो शेयर किया था, ये वीडियो की कॉपी भी आती है उनके पास कि किस टाइप का वीडियो आपने शेयर किया गया था।
तो ये सारी डिटेल उनके पास आ गई, अब आपके खिलाफ कार्रवाई हो जाती है और क्योंकि non bailable sections हैं तो उसके अंदर पुलिस स्टेशन को बेल लेने के राइट्स भी नहीं है। तो इसके अंदर चांसेस बहुत हाई हो जाते हैं कि मजिस्ट्रेट जो है वो आपको जुडिशियल कस्टडी भेज देंगे और आपको जेल में रहना पड़ सकता है कुछ दिनों तक जब तक आपकी बेल नहीं हो। तो इसमें पूरा का पूरा करियर और आपकी लाइफ रिस्क पे हो सकती है। बहुत सारे केसेस में हम ये देख रहे हैं कि बच्चे जो स्कूल गोइंग हैं, कुछ कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं, उनके खिलाफ भी एक्शंस हो रहे हैं, क्योंकि वो जाने अनजाने में आउट ऑफ फन और मस्ती मजाक में सोचते हैं कि फॉरवर्ड करने से क्या फ़र्क पड़ता है, उनके खिलाफ केस रजिस्टर होता है और आज नहीं, हाथों हाथ नहीं होगा, हो सकता है कुछ महीनों के बाद में पुलिस आपके पास अप्रोच करें और आपको बताएं कि आपने ये क्राइम किया था। और इम्पॉर्टेंटली ये है कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी को तो इतना सीरियस माना गया है कि अगर child pornography content तो अगर आप ब्राउज़र में गूगल पे या इंटरनेट पे कहीं पे सर्च भी कर रहे हैं तो सर्च करना भी पाँच साल तक की सज़ा को अट्रैक्ट करता है। तो ध्यान रखें, इस तरीके का pornographic content से पूरे आप अपने आप को बचाइए। कोई आपको फॉरवर्ड करता है उसको आप वार्निंग दो कि इस टाइप का कंटेंट आपको फॉरवर्ड ना करें, क्योंकि child pornographic content आपके फ़ोन में या आपके स्टोरेज डिवाइस में या कम्युनिकेशन डिवाइस में, लैपटॉप कंप्यूटर्स में स्टोर्ड भी नहीं होना चाहिए। स्टोर्ड हो रहा है तो भी आप परेशानी में पड़ सकते हैं। तो आपको फॉरवर्ड करता है उनको आप रेस्ट्रिक्ट कीजिए। अगर आपको बाई चांस किसी ने फॉरवर्ड कर भी दिया है तो आपको इमीडिएटली उसको डिलीट करना है। तो काफ़ी सारे लोग हैं, मेजोरिटी ऑफ लोगों के साथ में हो रहा है, जाने अनजाने में गलती हो रही है उनसे। तो ये वीडियो बाकी लोगों से शेयर भी कीजिए, सबको अपडेट कीजिए, अवेयर कीजिए और साइबर सेफ रहिए।